हां जी हां जी करने वाले लोग यदि आपके पास में है तो आपकी प्रगती में बहुत बड़ा धोका हो सकता है या आपके प्रगती वो बीच प्रगती के वो बीच में आ सकता है तो आपके लिए में एक नए वीडियो लेके आ रहा हूं अपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़कर मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोवन तत्रा वेसनमुक्त की दगने हूं महाराष्ट में अकोला मुंबई नागपूर पुने यहां हमारे होस्पिटिल से सबके लिए मांसिक स्वास्थ और वेसनमुक्त भारत यहमारा मिशन है I don't want any yes man around me I want everybody to tell me the truth even if it costs them their jobs यह बताया है Samuel Goldwyn ने इसका मतलब यह है कि मुझे मेरे आसपास हाजी हाजी करने वाले लोग नहीं होना मेरे आसपास के लोग जो है वो ऐसे होना जरूरी है कि जो मुझे सत्य बताएंगे और सत्य बताकर उनका उनकी नोकरी भी समझो जाती होंगी उनको नोकरी भी कभी खोना पड़ता होंगा मगर वो सत्य बताएंगे ऐसे दिलोग होंगे तो वो लोग मुझे चाहिए हम हर्दम देखते हैं कि हमारे पास में आजू बाजू में हमारे हाथ के नीचे जो काम करते हैं लोग वो हज़ें हज़े करने वाले रहते हैं उनको ऐसा डर लगता है कि बॉस को हमने ना नहीं बोलना चाहे कोई नकर अत्मुक बोलना नहीं चाहे उसके हां में हां मिलाना चीए और यदि हां में हां नहीं मिलाएंगे उनको अच्छा लगता नहीं तभी भी तो भी हां में हां नहीं मिलाएंगे तो बॉस नाराज हो जाएगा या मालिक नाराज हो जाएगा और वो कुछ बताएंगे नहीं अपने मन में वो बोलते होंगे कि अरे ये ठीक नहीं है ऐसा उनको लगता होंगा कोई decision मालिक ने लिया होंगा उनको लगता होंगे ये ठीक नहीं है मगर तबी भी वो साब बोलेंगे नहीं मला उसका नुकसान हो सकता है company हो सकता है मगर वो लोग चाहते नहीं है मतलब वो लोग देखतें भी नहीं है कि मतलब ऐसा हो गया तो भी चलता है कि उनको लगता है कि चोड़ो जाने दोना अपने को क्या है मरको आज मेरा जॉब टिके रहना है मतलब मेरे जॉब में टिके रहने का है तो आप क्या आजू वाजू में ऐसे लोग रखो कि जो लोग आप से straightforward बात कर सकेंगे जो आप से सिधा बोल सकेंगे कि नहीं इसमें company का loss हो रहा है इसमें हमारा loss हो रहा है यह हमने नहीं करना चाहिए ऐसा बोलने वाले straight बोलने वाले लोग आपके पास में होना चाहिए मगर वो इस तरह का लोग कब बोलेंगे जब आपने उनको एसी permission दी है आपके यहां ऐसा बातावरण है कि जहां लोग सीधी बात कर सकते हैं यदि आप dominating nature के है बहुत प्रभाविशाली है लोगों के ओपर हवी होने वाले हैं लोगों को दबाने नकलता तो तो जोगी बोलेंगी इसे कुछ विलता है कि यहां न ही जाप को चले जाएं के इसलिए आपके आसपास के लोगों को आप यह permission दो कि वह सीधी ब aut bringt करते हैं तभी कुछ होंगा नहीं वो ट्रुत बोलते हैं तभी भी कुछ होंगा ने उंको कोई सप्सक्रेंस और उनकोई मनेंगेनिख ईदल कोई आतारण में सब काम करते हैं देखो कंपनी की कितनी प्रगति हो सकती है इसलिए जो सेमियल गोलविन ने बोला है कि I don't want any yes में around me I want everybody to tell me the truth even if it cost them their jobs तो आपको यह अच्छा लगा तो जरूर शेर करो subscribe करो like करो बे लाइक होना था उसके पर करो दाकि मेरे वीडियो के नुट्विशन आपको सबसे पहली बार आ जाएंगे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि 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 कि